नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का फिर से एक बार आपके अपने चैनल Digital Machinist में। दोस्तों आज का यह वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण रहने वाला है, इसलिए आप इस वीडियो को पूरा देखिए। दोस्तों यहाँ पर हम डीजीटी की तीन बड़ी अपडेट्स यहाँ पर देखने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो को बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। सबसे पहले हम यहाँ पर नोटिफिकेशन डाउनलोड करके आपको पूरे पीडीएफ में क्या-क्या बताया गया है ये हम सब आपको डिटेल में बताएंगे। सबसे पहले आप वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल के ऑप्शन पर सेट कर दीजिए, क्योंकि ऐसी ही नॉलेजेबल वीडियो यहाँ पर आती रहती है। तो चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों जिन भी छात्रों के, जिन भी कैंडिडेट की यहाँ पर बैक एग्जाम हो चुकी है उसके बारे में यह जो नोटिस है यह आ गई है। जिनके भी रिजल्ट अभी नहीं लगे हैं, जो कि नवंबर 2022 या दिसंबर 2022 में जिन्होंने भी एग्ज़ाम दी है और जिन्होंने भी मार्च 2022 में एग्ज़ाम दिए हैं, उनके जो ईडी और प्रैक्टिकल के मार्क वेबसाइट पर नहीं दिखा रहा है, तब उनके लिए यह नोटिस बहुत ही महत्वपूर्ण रहने वाली है, इसलिए आप इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिए। तो चलिए नोटिस में क्या-क्या है हम देख लेते हैं। दोस्तों यह जो दोस्तों यह जो लेटर है यह डीजीटी की तरफ से 3 जनवरी को यहाँ पर अपडेट हो चुका है। यह जो लेटर है यह किन छात्रों के लिए है? All India trade test AITT supplementary exam November 2022 ED practical examination for supplementary training of annual system और सेमेस्टर सिस्टम, इन सभी छात्रों के लिए यह यहाँ पर लेटर रहने वाला है। दोस्तों ये जो नोटिस है इसमें किन किन छात्रों की यहाँ पर जो एग्ज़ाम होने वाली है वह हम देख लेते हैं। देखिए अठारह उन्नीस, अठारह बीस first year and second year supplementary exam left over training की यहाँ पर होने वाली है। यहाँ पर देख सकते हैं उन्नीस बीस, उन्नीस इक्कीस first year and second year, यहाँ पर उन बीस इक्कीस और बीस बाईस के फर्स्ट ईयर छात्रों के लिए यहाँ पर एनुअल सिस्टम की भी एग्ज़ाम होने वाली है। नीचे यहाँ पर क्या कहा गया है ये भी हम आपको समझा देते हैं। In this regard it is to inform that supplementary CBT examination of the eligible trainee of the aforementioned batches have already been conducted in December 2022। अभी देखिए यहाँ पर ये जो आपकी दिसंबर 2022 या नवंबर 2022 में एग्ज़ाम हो गई है। DGT is planning to declare the pending result AITT March 22। दो, दोस्तों अब यहाँ पर जो जिन भी छात्रों की यहाँ पर दिसंबर 22 में अभी एग्ज़ाम हुई है उनका रिजल्ट अभी नहीं लगने वाला है। जो मार्च 2022 के जो छात्र है उनका पहले रिजल्ट जारी होगा, उसके बाद जो है वह आपका रिजल्ट यहाँ पर जारी कर दिया जाएगा।
दोस्तों उसके बाद thereafter NCVT portal be open creating eligible for field और left over training of ED और practical annual system and semester system training for the following batches. Exam होने वाली है। ये देखिए अठारह उन्नीस, उन्नीस बीस first year and second year, बीस इक्कीस first year and second year और इक्कीस बाईस फर्स्ट ईयर के। और दोस्तों जो भी सेमेस्टर सिस्टम के जो ट्रेनी है चौदह से सत्रह, चौदह से लेकर सत्रह तक जो भी ट्रेनी यानी जो भी आईटीआई में एडमिशन लिए है सभी जिनका भी सेमेस्टर वाइज यहाँ पर एडमिशन हो चुका है वह भी उनका भी एग्ज़ाम यहाँ पर होने वाला है। अब यहाँ पर देखिए उन्होंने यहाँ पर टाइमलाइन भी जारी कर दी है। Portal open at nodal ITI level for correcting practical और ईडी स्कोर, यानी जो नोडल आईटीआई होते हैं उन्होंने उनको यहाँ पर सोलह छः तारीख से सोलह तारीख तक टाइम दिया गया है कि आपके जो ईडी के जो प्रैक्टि ईडी के और प्रैक्टिकल जो मार्क है उनको ग्यारह दिन का टाइम दिया गया है कि आप वो जो है पोर्टल पर अपलोड कर दीजिए। उसके बाद जो है आपका रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा। Pending result declared AITT March 2022 यानी इक्कीस एक दो हज़ार तेईस तक लग जाएगा। NCVT portal will be open create eligible eligibility of ED और practical exam for the supplementary candidates. ED और प्रैक्टिकल सेंटर मैपिंग कब कब होगा आपका? उनतीस जनवरी 2023, इकतीस जनवरी तक। उनकी जो हॉल टिकट है वह एक फरवरी से डाउनलोड होना चालू होगी। वह आप अपने आप से भी डाउनलोड कर सकते हैं या आईटीआई कॉलेज आपको डाउनलोड करके देगा। आप आईटीआई के संपर्क में रहिए। ईडी प्रैक्टिकल ईडी एग्जामिनेशन आपकी कब कब होगी? प्रैक्टिकल और ईडी एग्जामिनेशन आपकी कब होगी? छः तारीख से ग्यारह तारीख यानी पाँच दिन आपकी यह एग्ज़ाम होगी। Examination nodal ITI marks entry यानी आपकी जो यह ईडी और प्रैक्टिकल के मार्क है वह तेरह तारीख से अट्ठाईस तारीख तक यहाँ पर अपलोड कर दिए जाएंगे। और result declare AITT November 2022 यानी जिनके भी अभी अभी एग्ज़ाम हुई है नवंबर 2022 और दिसंबर 2022 में, उनका रिजल्ट कब लगेगा? तो उनका रिजल्ट लग जाएगा आठ मार्च 2023 को। यहाँ पर उनका रिजल्ट लगने की यहाँ पर देखिए आपका टाइम टेबल भी उन्होंने जारी कर दिया गया है। Trainee admitted in session August 2018 onward dual system of trainee DST 19 and onward. देखिए छः फरवरी सोमवार को दस तारीख दस बजे फर्स्ट ईयर और ढाई बजे जो है आपका सेकेंड ईयर का एग्ज़ाम शुरू होगा। सात आठ तारीख को क्या होगा, आपका प्रैक्टिकल रहेगा फर्स्ट ईयर वालों का, और नौ दस तारीख को यहाँ पर सेकेंड ईयर का प्रैक्टिकल रहने वाला है। यहाँ पर एक उन्होंने नोट नोट जारी की है, क्या है, engineering drawing is not applicable for session दो हज़ार बीस बाईस second year of a two year course and दो हज़ार इक्कीस सेशन। देखिए यहाँ पर बीस बाईस के जो भी छात्र है सेकेंड ईयर के और जो इक्कीस के जो छात्र है जिन्होंने इक्कीस में एडमिशन लिया है, उनका जो है वह ईडी का यहाँ पर एग्ज़ाम नहीं होगा, क्योंकि उन्होंने सीबीटी एग्ज़ाम में ही क्या किए हैं, छः क्वेश्चन ऑलरेडी पूछ लिए हैं। इसलिए आपका जो है ईडी और प्रैक्टिकल में जो भी छात्र फेल हुए थे उनका सिर्फ यहाँ पर प्रैक्टिकल का एग्ज़ाम होगा। ये भी आप आपको बात ध्यान में रखनी है। देखिए और भी उन्होंने क्या कहा गया है, जो भी सेमेस्टर के जो भी छात्र है चौदह से सत्रह तक उनका यहाँ पर टाइम टेबल दिया गया है। ट्रेनिंग सेशन सोलह सत्रह एंड अठारह। देखिए यहाँ पर पूरा टाइम टेबल उन्होंने बताया है, आप यहाँ पर पूरा टाइम टेबल देख सकते हैं। यहाँ पर चौदह से सत्रह सत्रह तक और यहाँ पर ड्यूअल सिस्टम ऑफ ट्रेनिंग यानी सोलह सत्रह और अठारह के, तो यहाँ पर जो है जो भी सेमेस्टर सिस्टम के हैं, जो भी सेमेस्टर सिस्टम में फेल हो चुके छात्र है उनका सेकेंड सेमेस्टर और थर्ड सेमेस्टर का इंजीनियरिंग ड्राइंग का पेपर छः तारीख को होगा। और जो फर्स्ट और सेकंड सेमेस्टर के जो भी इंजीनियरिंग ड्राइंग के एग्ज़ाम हो गए वह आपका यहाँ पर सोलह सत्रह और अठारह के जो है छात्र उनका यहाँ पर छः तारीख को होगा। जो भी यहाँ पर सेमेस्टर सिस्टम के जो छात्र है जिनका भी फोर्थ सेमेस्टर का इंजीनियरिंग ड्राइंग का पेपर होगा वह सात तारीख को होगा। उनका प्रैक्टिकल जो है यह फर्स्ट सेमेस्टर का आठ तारीख को होगा, सेकंड सेमेस्टर का नौ तारीख को, थर्ड सेमेस्टर का दस तारीख को और फोर्थ सेमेस्टर का ग्यारह तारीख को यहाँ पर प्रैक्टिकल होगा। वैसे ही यहाँ पर जो भी सोलह सत्रह और अठारह के कैंडिडेट है उनका भी वैसे ही होगा। यहाँ पर देखिए उन्होंने एक बात भी कहा गई है, lunch break from one P M to one thirty P M for practical examination only, यानी जब आपका प्रैक्टिकल होगा तब आपको थर्टी मिनट का यहाँ पर लंच के लिए ब्रेक दिया जाएगा। चलिए तो दोस्तों आपको यहाँ पर कोई भी डाउट नहीं रहा होगा। अगर आपको और भी कोई डाउट इसमें नज़र आता है तो हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट कीजिए, हम वहाँ पर रिप्लाई ज़रूर देते हैं। दोस्तों यह जो पूरी नोटिस है यह हमारी टेलीग्राम ग्रुप पर आपको मिल जाएगी। दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन नहीं किया तो ज़रूर ज्वाइन कीजिए। वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, क्योंकि बहुत सारे छात्रों को यह पता नहीं होता कि एग्ज़ाम कब होने वाली है, रिज़ल्ट कब लगने वाले हैं। वह बहुत सारे छात्र परेशानी में रहते हैं, इसलिए आप ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिए, इस वीडियो को लाइक करिए, चैनल को भी सब्सक्राइब करें, क्योंकि ऐसे ही knowledgeable videos ITI related update apprenticeship के जॉब यहाँ पर आती रहती है। तो चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।